नमस्कार दोस्तों, crimeindianews में आपका स्वागत है। मैं शमशेर खान एक अनोखी खबर के सामने आपके सामने हमेशा पेश होता हूँ। आज एक ऐसी खबर लेकर आपके सामने आए कि राम जी की इक्यावन फुट की मूर्ति जो निर्माण की गई है वो किस तरह से हुई है और बैरंगेश्वर मंदिर जो यहाँ पर निर्माण हुआ है उसको कितना स- वर्षों से यहाँ पर है और किस तरह से इसका भी धीरे धीरे निर्माण हो रहा है, क्या क्या चीज़ यहाँ पर आ रही है। हमारे साथ में अ, शिव पंडित जी यहाँ पर हमारे साथ में मौजूद है। उनके साथ में हम चर्चा करेंगे कि कितने वर्ष ये पुराना मंदिर है और इसको किस तरह से किस किस के सहयोग से यहाँ पर निर्माण किया गया। अ, सर नमस्ते।
नमस्ते।
अ, क्या बताएंगे कि आपने कई वर्षों पुराना, कितने वर्षों पुराना ये मंदिर है?
ये लगभग 275 साल पुराना बैरंगेश्वर मंदिर है।
दो सौ पचहत्तर दो सौ पचहत्तर साल पुराना ये मंदिर है।
75 साल। और यहाँ पे पहले जंगल था, लोग जंगल से आते थे, ये होता था।
अच्छा।
तो अभी बहुत कुछ बदला है। एक लगभग 10-15 साल से पहले से इसका जीर्णोद्धार होना चालू हुआ, तो लोक वर्गणी से ये मंदिर बना।
हाँ। अच्छा।
अभी खाली मंदिर बन के कुछ होता नहीं, उसको संरक्षण भी चाहिए।
जी। हाँ।
तो हमने हमारे जो विधायक है
हाँ।
नरेंद्र भोंडेकर जी, उनको निवेदन दिया।
हाँ।
उनको बोला कि ये मंदिर है, ये तीर्थ क्षेत्र में आता है, यहाँ पे महाशिवरात्रि की बहुत बड़ी यात्रा भरती है। इसके बाद श्रावण महीने में पूरा महीना भर कार्यक्रम चलता है, पूरे धार्मिक पूजा पाठ हमेशा चालू रहता है। वो माध्यम से यहाँ पे विकास काम होना जरूरी था। तो हमने हमारे जो विधायक है नरेंद्र भाऊ भोंडेकर, उनको निवेदन दिए। उन्होंने उस पर जो है वो कार्यवाही की। उस माध्यम से यहाँ पे अभी दिख रहा है कंपाउंड वॉल बन रही है, आगे में बहुत बड़ा प्रवेश द्वार बनेगा, पीने के पानी की व्यवस्था होने वाली है। ऐसे बहुत से चीज़ यहाँ पे।
एक यहाँ पर अपना अ, आपका जो चिन्ह है, झंडा है, काफी ऊंचा है, इसके बारे में कुछ बताइए।
हमारी एक इच्छा थी यहाँ पे भंडारा में ऐसे कोई ये नहीं कि एक धर्मध्वज बने, तो उसके लिए भी हमने अब हमारे विधायक साहब को निवेदन दिया। उन्होंने उसको ये किया कि चलो अपने के यहाँ पे धर्मध्वज बनाएंगे। पूरे विदर्भ में यहाँ पे एक ही ये धर्मध्वज लगा हुआ है।
देखिए आपके अ, इस परिसर में यहाँ पर शीतला माता मंदिर है और अभी राम जी की इक्यावन फुट की मूर्ति यहाँ पर अ, अ, लाई गई है, तो इससे अ, क्या भावनात्मक अ, संदेश जाता है?
ये तो बहुत बढ़िया हुआ है कि भंडारा में अभी तक कुछ भी नहीं था, अभी विकास हो रहा है।
विकास हो रहा है।
लोगों को यानी भंडारा में लोग अभी एक राम जी की मूर्ति के नाम से भंडारा जाना जाएगा। वहाँ पे पूरा धार्मिक तीन सौ पैंसठ दिन पूजा पाठ चलेंगी और कुछ विकास काम होंगे, तो इससे बहुत से लोग यहाँ पे जुड़ते जाएंगे धार्मिक रूप से।
क्या आपको मालूम है किस तरह से परिसर बनने वाला है, क्या इसमें और नया कुछ होने वाला है? क्योंकि आप एक पंडित जी हो और यहाँ पर तीन सौ पैंसठ दिन पूजा होती है, तो किस तरह का यहाँ पर लोगों का आना जाना बना हुआ रहता है, क्या लोगों की मानसिकता बनी है?
यहाँ पे लोग सवेरे से ध्यान धारणा के लिए अभी रोज आ रहे हैं। जब से ये इसका ये हुआ स्थापन हुआ है, उसके दूसरे दिन से ही यहाँ पे भीड़ इकट्ठा होना चालू हुई। यहाँ पे योगा हो रहा है, ध्यान धारणा हो रही है, रोज लोग आ, आ रहे, प्राणायाम कर रहे हैं यहाँ पे आके।
अच्छा,
तो नैसर्गिक वातावरण में के साथ साथ आध्यात्मिक भी वातावरण वहाँ पे निर्माण हो रहा है।
निर्माण। मुझे ये बताइए कि जैसे ये परिसर अभी काफ़ी काम होने बाकी है, जैसे अगर पूरा काम हो जाता है तो किस तरह का एक बना रहेगा या किस तरह?
ये तो अभी आधा अधूरा काम हुआ है, जब पूरा काम होगा तो हजारों की संख्या से यहाँ पे लोग इकट्ठा होना चालू होंगे। तो एक नया रूप यहाँ पे आएगा जो भंडारा में अभी कुछ नहीं था। तो लोग बोलते थे अब हमारे भंडारा में कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। अब बोल पाएंगे कि यहाँ पे राम तालाब है, खाम तालाब है, जो एक नया पर्यटन स्थल बना हुआ है। तो वहाँ पे लोग आते रहेंगे, ये करते रहेंगे, पूजा पाठ करते रहेंगे। एक भारी मात्रा से यहाँ से भीड़ इकट्ठा हो जाए।
ये भुवनेश्वर मंदिर के बारे में कुछ बताइए, क्या है ये? तो 275 सालों से यहाँ पर है और क्या क्या है इनके बारे में जो लोगों तक आप बताना चाह सकते हैं?
बहिरंगेश्वर जो मंदिर है वो 275 साल पुरा पुराना तो है ही, लेकिन जो जागृत देवस्थान बोलते हैं उसके ये अभी भी लोगों को प्रतीति आने आ रही है। एक आठ साल पहले अगर देखा जाए तो एक जो स्त्री थी लेडी, उसको इश्यू हो नहीं रहा था, तो उसने अपना जो ये है का मनोकामना वो भगवान के पास बोली। तीन सौ यानी तीन सौ पैंसठ दिन वो भगवान को माथा टेकती रही, ये, ये मनोकामना करती रही। आज उसकी मनोकामना पूरी हुई और श्रावण महीने में ही उसको प्रसाद बच्चे के रूप से प्रसाद मिला हुआ है।
देखो, काफ़ी अच्छी चीज़ बताई है। मंदिर को जो हम जो भी समाज के हो, कोई भी धर्म के हो, जब किसी को हम अपने दिल से मानते हैं तो ज़रूर ऊपर वाला उसमें भगवान उसमें साथ देता है। जी पंडित जी ने काफ़ी अच्छी बताई कि एक महिला को जब औलाद नहीं हो रही थी तो उसने तीन सौ पैंसठ दिन यहाँ आकर भगवान के दर्शन किए और भगवान ने जब उसकी कामनाएं सुनी है तो उसी समय में उसको उसको औलाद हुई। ऐसा यही बात है ना?
हाँ।
और क्या बताइए ऐसा कुछ?
हम चाहे अभी ये चुन के आने के बाद हमारी एक इच्छा है, ये जो मंदिर देवस्थान अभी क गट में है तो भारी संख्या से लोगों की बढ़त देखते हुए यहाँ पे एक भक्त निवास बने। तीर्थ स्थान को जो दर्जा मिलता है वो अभी क गट का है, वो ब गट में मिले। हमारी ये इच्छा है कि और ज़्यादा विकास काम यहाँ पे होने चाहिए।
आप बताइए कि आमदार भोंडेकर जी के हिंदुत्व धर्म को बहुत दिल से मानते हैं, उनके लिए काफ़ी काम करते हैं। हिंदू ही नहीं सभी धर्म को मानते हैं। उन्होंने किसी मुस्लिम समाज के उर्दू स्कूल के भी काफ़ी बनाया, बजाज स्कूल, ऐसे कई स्कूल शिक्षा को लेकर सारी चीज़ों को लेकर वो हमेशा आगे बढ़ते रहते। तो ऐसे विधायक के बारे में आप एक पंडित जी है, आप सभी इसमें जाते हैं, सभी ऊंचे छोटे बड़े लोगों से आप मुलाकात रहते हैं, तो उनके बारे में बताइए किस तरह का उनका आपके साथ में संबंध रहा?
ये एक ऐसे विधायक है जिन्होंने बहुत भारी संख्या में विकास काम कर रही है और सभी से मिल रहे, सब सबके लिए वो तत्पर रहते हैं काम करने के लिए। कोई भी मिल आसान से उनके पास काम करने, वो वो पूरे उनके काम पूरे करके देते हैं।
काफ़ी अच्छे कहा है पंडित जी ने। आपको बता दें कि हम जब विधायक नरेंद्र भोंडेकर जी की बात कर रहे हैं, हम चुनाव क्षेत्र के विषय की बात नहीं है, एक हमारे को हमेशा लोगों से भावनाओं तक उसमें जुड़े रहते हैं। हिंदू धर्म हो, मुस्लिम धर्म हो, सिख धर्म हो, बौद्ध धर्म हो, ऐसे कोई भी धर्म हो, तो हमेशा विधायक जी जो है हमेशा एक कदम आगे बढ़कर हमेशा लोगों से जुड़ते रहे। आपको एक बता दें कि वो मुस्लिम समाज की एक उर्दू स्कूल है, वो भी कई वर्षों पुरानी स्कूल है। उस स्कूल के भी कई चार से पाँच करोड़ रुपए निधि देकर वो स्कूल को निर्माण किया गया है। साथ ही बता दें कि नगर परिषद एक भी यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभा हुआ है। इसलिए कैसे हम हमेशा खबरों के माध्यम से आप तक हकीकत पहुंचाते रहते ताकि जो शहर में चल रहा है, जो ज़िले में चल रहा है, ऐसी जानकारी आप तक पहुंचती रहे ताकि आपको हकीकत पहुंचते रहे। आपको बता दें कि भंडारे में एक विशाल राम जी की मूर्ति का निर्माण किया गया है, जो इक्यावन फुट की मूर्ति है, जो कि यहाँ पर एक पर्यात्मक मूर्ति बनाई गई है। जिसके बाद में आपको बता दें कि कुछ आजू बाजू परिसर में जो है अभी निर्माण कार्य शुरू किया है। एक्चुअली कैसा था कि इसको, ये मंदिर को कंपाउंड वॉल नहीं थी, जिसके कारण काफ़ी आलोचनाएं, काफ़ी मुसीबत से यहाँ के धार्मिक लोगों को जूझना पड़ता था। लेकिन जब से विधायक जी से इस मंदिर के माध्यम से जुड़े हैं, उनसे मांग की गई, तो उन्होंने इसकी देख सकते हैं कि कंपाउंड वॉल के साथ में यहाँ पर अभी बांधकाम भी शुरू कर दिया गया है। उसी प्रकार भंडारा जिले को एक नामांकित बनाने के लिए राम जी की इक्यावन फुट की मूर्ति लाई गई है। एक हम तालाब आपको एक सुंदर बनाई जाए। आपको बता दें कि ये एक कई वर्षों पुराना तालाब है, यहाँ पर हमेशा पानी रहता था, लेकिन कैसा है कि इसकी उपयोग नहीं किया जाता था। लेकिन जब भोंडेकर जी के सामने ये प्रस्ताव रखा गया कि इसको किस तरह से किया जाएगा, तो एक अनोखा आज आप देख सकते हैं कि दृश्य निर्माण हो चुका है, जिसका हमने उद्घाटन भी आपको लाइव माध्यम से दिखाया है। तो ऐसी ही अनेक चीज़ें जो है धार्मिक है, जो विकास कार्य बोलते हैं, विकास पुरुष के नाम से हमारे विधायक जी को जाना जाता है। किस तरह से उन्होंने विकास किया ये हमें आपको बताने की ज़रूरत नहीं, लेकिन हम इसलिए आप तक वो चीज़ लाते हैं ताकि कुछ लोग है जो अलग-अलग बातें करते हैं, अलग-अलग जानकारी देते हैं, उस जानकारी को हम हकीकत में आप तक पहुंचाते हैं ताकि आप तक हर चीज़ हकीकत के माध्यम से जुड़े रहे। पंडित जी बहुत बहुत नमस्कार, आपने काफ़ी अच्छा समय दिया।
नमस्कार।
और कुछ क्या है ऐसी जो बातें हैं जो हमारे दर्शकों को आप बताना चाहते हो?
अभी एक नया काम विधायक जी ने हाथ में लिया हुआ है।
हाँ।
यहाँ पे लगभग पचहत्तर साल राम मंदिर था, पुराना राम मंदिर था, वो पूरा जीर्ण हुआ था।
हाँ।
वहाँ की स्लैब छोड़ रही थी, गिर रही थी।
अच्छा, जीर्ण अवस्था।
हाँ, जीर्ण अवस्था में था। तो अभी विधायक जी ने नया ये अपने मन में लिया हुआ है, एक भव्य, जैसे भव्य राम मूर्ति बनी हुई है, वैसे एक भव्य राम जी का मंदिर ये परिसर में बनने वाला है।
हम्म।
उसका काम अभी चालू है, आने के बाद और आग, आगे बढ़ेगा।
वो काफी आगे बढ़े। देखिए, एक जिसकी भावनात्मक जो भी धर्म से जुड़ा हुआ रहता है, उनके एक, उनके समाज के जो भी देवते भगवान होते हैं, उनकी अगर कोई चीज़ इस अगर बनती रही या करते रहे तो लोग और जुड़ते हैं। तो ऐसे ही हिंदू धर्म के लिए हो या अन्य धर्म के लिए हमेशा भोंडेकर जी जुड़े रहते हैं। यहाँ पर राम जी का भी एक अलग उनका मंदिर बनने जाने वाला है, काफ़ी अच्छा मंदिर बनने जाने वाला है, वो भी हमें बताया गया। ऐसी ही खबरों के लिए हमारे साथ में जुड़े रहे। मैं शमशेर खान खबरों के माध्यम से आप तक हमेशा हकीकत पहुंचाते रहता हूँ। नमस्कार, crimeindianews भंडारा।